नमस्कार, मैं दीप स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में, जिसका नेम तो आप लोगों को पता ही होगा, catchlifewithdeep. तो आज है शिवरात्रि, महाशिवरात्रि, और महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर मैं सब लोगों को तहे दिल से महाशिवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएँ देना चाहती हूँ। और आज का दिन जो है ना बहुत ख़ास है, बहुत इंतज़ार होता है लोगों को। हमारे यहाँ यहाँ पे लोग हरिद्वार जाते हैं, कांवड़ और जल भर के लाते हैं और शिवलिंग पे चढ़ाते हैं। और आप लोगों आप लोग भी अपने नियर बाई में कहीं ना कहीं गए ही होंगे। तो मेरे आज के व्लॉग की स्टार्टिंग इसी के साथ हो रहा है और उम्मीद करती हूँ आप लोग अपने अपने घरों में अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, कुछ ना कुछ करने में व्यस्त होंगे। तो आज की जो वीडियो है फुल जो है ना वो डिवोटेड है vrat से रिलेटेड। और vrat से रिलेटेड इसलिए है क्योंकि आज मैं थोड़ी बहुत चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि मैंने आज क्या-क्या बनाया है। और मेरे यहाँ बिलीव नहीं करेंगे, मेरे हस्बैंड ने भी फास्ट किया है और मेरे बेटे ने भी रख लिया है, तो वो तो देखा देखी हो ही जाता है, हम भी जैसे करते थे बचपन में। और मैं आज जो बनाने वाली हूँ बहुत सिंपल है। लंच की थाली बहुत लोग शेयर करते हैं, मैं थाली शेयर नहीं कर रही हूँ, मैं एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो आप vrat में बना सकते हैं ईजीली। है साबूदाने का ही, लेकिन थोड़ा सा यूनिक तरह से मैंने बनाया है, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रही थी। तो उसको बनाने के लिए चीज़ें भी बहुत कम चाहिए और स्टेप बाय स्टेप क्या-क्या चीज़ें चाहिए मैं आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर करूँगी। और कीर्तन में भी आप लोगों के साथ, आप लोगों को लेके चलूँगी खुद के साथ, जैसे मैं जाऊँगी तो अपने साथ आप लोगों को भी लेके चलूँगी ताकि आप लोगों को भी कीर्तन का फल मिल जाए। और मेरे घर में भी पूरा जो है ना पूजा का माहौल है, क्योंकि सबने फास्ट किया हुआ है, इवन हस्बैंड ने भी किया है, बेटे ने भी कर लिया है, जैसे हम अपने बचपन में किया करते थे। <laughs> तो चलिए फिर मैं दिखाती हूँ मैं आज क्या बना रही हूँ। मैं बना रही हूँ साब जो साबूदाना है ना उसका, उसकी बॉल बनाऊँगी। जैसे पोटैटो, चीज़ पोटैटो का बॉल बनता है ना, वैसे ही बनाऊंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि कैसे बनाया है। तो चलिए फिर पहले तो चलते हैं कीर्तन में, उसके बाद बनाएंगे रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। और बनाई है मैंने मखाने की खीर और थोड़ा सा आलू फ्राई करूंगी कुट्टू के आटे के साथ और दही। बस यही है आज की vrat की थाली हमारी, और वो शेयर कर दूंगी आप लोगों के साथ। जो रेसिपी थोड़ी यूनिक लगी तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूँ। तो चलिए फिर पहले कीर्तन में चलते हैं, उसके बाद बनाते हैं रेसिपी, ठीक है।
रुको रुको, करो करो।
आंटी भी आई हैं। कीर्तन से आने के बाद मैं किचन में आ गई हूँ और किचन में आने के बाद मैंने थोड़े से मखाने फ्राई किए हैं और मूंगफली मैंने फ्राई किया है क्योंकि चाय के साथ थोड़ा सा कुछ स्नैक्स टाइप का चाहिए था और बेटे को लग रही थी भूख तो मैंने उसके लिए बनाना दिया थोड़ा बहुत कि खा लो और यहाँ मैं चाय के लिए इनवाइट कर रही हूँ आप लोगों को, आ जाओ। और साथ ही साथ मैं यहाँ काम निपटा रही हूँ, यहाँ मखाने मैंने फ्राई कर लिए हैं खीर बनाने के लिए। मैंने मखाने की खीर भी बनाई है तो ये मैंने यहाँ पे रख दिया है। साथ ही मूँगफली के दाने भी फ्राई कर लिए थे मैंने क्योंकि जो Sago balls बनाऊँगी ना मैं, उसमें थोड़ा सा वो भी चाहिए मुझे, ये मूंगफली के दाने मुझे भूनने थे, वो मैं आपको दिखा रही हूँ। और बाकी आज क्या हुआ था, मैं मंदिर गई, मेरी सोसाइटी के मंदिर में ना बहुत ज़्यादा भीड़ लगी थी तो हम दूसरे सोसाइटी चले गए। और गाइज़ क्या हुआ वहाँ पे मैं आपको बताऊँगी। जैसे मैं साड़ी सर पे रख रही थी ना पल्ला, तो वो बार बार गिर जा रहा था, तो उसके बचाने के चक्कर में साड़ी तो बच गई, बाल जल गए मेरे। तो <laughs> बड़ा बुरा लग हुआ आज, मतलब मेरे बाल बहुत ज़्यादा जल गए क्योंकि मुझे ऐसा लगा कि ना वहाँ पे दीपक तो नहीं जल रहा था, धूप जल रही थी, तो मुझे लग रहा है उसमें ही बाल आ गया मेरा और ये जल गया। और चलो कोई नहीं, अब क्या कर सकते हैं। तो चलो पहले हम यहाँ पे स्नैक्स की थोड़ी सी मैं ये दिखा रही हूँ। मैंने मखाने और मूंगफली को फ्राई कर दिया है और साथ ही ये बेटे के लिए बनाना दे दिया है और यहाँ पे अथर और उसके पापा बैठे हैं। बाकी अब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये व्रत की थाली। व्रत की थाली नहीं, व्रत का जो रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली थी, ये है Sago balls. इसको बोलते हैं साबूदाना के बॉल्स बोल सकते हैं आप, जो भी नाम दे सकते हैं दे सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है साबूदाना और मूँगफली को दरदरा पीस लिया है। और मैं बता देती हूँ कि कितना सारा मैंने लिया है। एक कटोरी के करीब मैंने साबूदाना लिया था और आधा कटोरी के करीब मैंने मूंगफली लिया था। दोनों को साथ ही साथ मैंने पीस लिया था दरदरा और इसमें मिला दिया है मैंने दो आलू। दो आलू को ग्रेट करके इसमें डाला है मैंने। और जैसे आप साबूदाने के बड़े बनाते हो ना, उस टाइप से ही है, बट थोड़ा सा डिफरेंट बनाया है मैंने। इसमें मैंने आ, हरी मिर्च और हरा धनिया कट करके डाल दिया है। साथ ही साथ दो आलू को मैंने ग्रेट कर दिया है और यहाँ गया सेंधा नमक। अब इसका एक हम डो बना लेंगे जो ऐसे बन के तैयार हो जाएगा, जैसा आपको दिख रहा है। ये डो मैंने बना लिया है। साथ ही इसमें थोड़ा सा अदरक डाल दिया है मैंने। अब इसके हम बॉल बना लेंगे। जैसे हम पोटैटो चीज़ बॉल बनाते हैं ना, सेम वैसे ही बनाते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें पनीर फिल कर सकते हैं बॉल में, और या तो चाहे तो आप इसमें नहीं भी फिल करेंगे। तो देखिए ये बॉल्स मैंने ऐसे बना के रेडी कर लिए हैं और अब इसको हम कर सक, कर लेंगे डीप फ्राई, जैसा कि आपको दिख रहा है। तो ये डीप फ्राई हो रहे हैं मेरे बॉल्स जो मैंने यहाँ पे रख के रख रखे थे। और साथ ही यहाँ पे मैंने थोड़े से ना बड़े जैसे भी बना लिए थे इसी के ही, और साथ में दही है और मैंने यही बनाया था आज। तो मुझे ये थोड़ा सा डिफरेंट लगा, इसलिए मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है। बहुत टेस्टी बना था। आप चाहें तो इसके बीच में ना पनीर के टुकड़े फिल कर सकते हैं, ऐसे भी खा सकते हैं, जैसे बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं या स्नैक्स की तरह आप इसे यूज़ कर सकते हैं। तो हमने दही के साथ इसे खाया था, बहुत टेस्टी लग रहा था। और मैंने यहाँ पे आप लोगों के साथ जो व्रत की थाली है मैंने शेयर कर दी थी। बहुत ज़्यादा चीज़ तो नहीं बनाई थी मैं, क्योंकि कुट्टू के आटे की पूरी नहीं खाते हैं बच्चे भी नहीं, बच, अथर्व भी नहीं खाता और मुझे भी नहीं पसंद है। तो मैंने यहाँ पे लेमन पोटैटो बनाया था थोड़ा सा, और यहाँ पे मैंने बनाया है Sago balls, और साथ ही साथ थोड़े से मैंने बड़े टाइप के बना दिए थे और दही के साथ खाया और मखाने की खीर। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी बताइएगा ज़रूर, पसंद आई होगी तो लाइक कमेंट एंड शेयर।